नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं सभी लोग? आशा करते हूँ अच्छे ही होंगे। चलिए आज फिर आपके लिए Bollywood की कुछ और इंटरेस्टिंग स्टोरीज लेकर आई हूँ नब्बे के दशक की। I hope आपको पसंद आए। करीना कपूर से पहले उन्नीस सौ तिरानवे में करिश्मा दे बैठी थी बॉडीगार्ड को दिल, गूंजी थी साउथ के हीरो की गड़गड़ाहट। साल 2011 में आई salman khan और करीना कपूर की फ़िल्म बॉडीगार्ड ने रिलीज़ के साथ ही बॉक्स ऑफ़िस पर हंगामा मचाना शुरू कर दिया था। फ़िल्म तो ब्लॉकबस्टर हुई थी, साथ ही साथ इसके सारे गाने भी सुपरहिट हुए थे। लेकिन आपको शायद ये पता हो कि करीना की बहन Karishma Kapoor भी बड़े पर्दे पर अपने बॉडीगार्ड को दिल दे बैठी थी। तो चलिए आपको उस फ़िल्म के बारे में बताते हैं जो कि साल उन्नीस सौ तिरानवे में बॉक्स ऑफ़िस पर रिलीज़ के साथ ही छा गई थी। बॉडीगार्ड साल 2011 की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फ़िल्म बनी थी। फ़िल्म में salman khan एक बॉडीगार्ड की भूमिका में थे, जो करीना कपूर की सुरक्षा में हमेशा तैनात रहते थे और फिर करीना को अपने ही बॉडीगार्ड यानी कि salman khan से प्यार हो जाता है। इस फ़िल्म में सलमान लवली बी सिंह और करीना दिव्या एक राणा के किरदार में नज़र आई थी। बॉडी बॉडीगार्ड एक रोमांटिक एक्शन फ़िल्म थी जो कि सिद्दीकी द्वारा निर्देशित है। यह सिद्दीकी द्वारा निर्देशित इस नाम, इसी नाम की 2010 की मलयालम फ़िल्म की रीमेक थी। इसमें salman khan और करीना कपूर के अलावा राज बब्बर, महेश मांजरेकर, आदित्य पंचोली और हे, हेजल कीच भी सहायक भूमिकाओं में नज़र आए थे। यह फ़िल्म भी रिलीज़ के साथ ही बॉक्स ऑफ़िस पर छा गई थी और इस फ़िल्म को दर्शकों का दर्शकों का भरपूर प्यार भी मिला था। ये एक ब्लॉकबस्टर फ़िल्म साबित हुई थी और इसके सारे गाने भी सुपरहिट हुए थे। लेकिन आपको शायद ये पता हो तो करीना की बॉडीगार्ड से पहले साल उन्नीस सौ तिरानवे में आई फ़िल्म अनाड़ी में Karishma Kapoor भी अपने ही बॉडीगार्ड को दिल दे बैठी थी। यह भी बॉक्स ऑफ़िस पर एक ब्लॉकबस्टर फ़िल्म साबित हुई थी और इस फ़िल्म के भी सारे गाने सुपरहिट हुए थे। फ़िल्म अनाड़ी के वैसे तो सारे गाने सुपरहिट हुए थे, लेकिन उनमें से एक गाना छोटी सी प्यारी सी नन्ही सी आज भी बच्चों की पहली पसंद बना हुआ है। अनाड़ी भी एक रोमांटिक ड्रामा फ़िल्म थी जो सुरेश प्रोडक्शंस बैनर के तहत डी आर नायडू द्वारा निर्मित और के मुरली मोहन राव द्वारा निर्देशित थी। फ़िल्म में Karishma Kapoor के साथ साउथ के एक्टर वेंकटेश नज़र आए थे, जो उनकी पहली हिंदी फ़िल्म थी। यह उन्नीस सौ इक्यानवे की तमिल फ़िल्म चिन्ना थम्बी की रीमेक है, रीमेक ही थी। इस फ़िल्म पर भी दर्शकों ने अपना भरपूर प्यार लुटाया था और यह फ़िल्म भी उस साल की छठी सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फ़िल्म बनी थी। इस फ़िल्म में Karishma Kapoor राजनंदनी की भूमिका में थी, जिनके तीन भाई होते हैं और वही उनका पालन पोषण करते हैं। वहीं वेंकटेश रामा की भूमिका में होते हैं, जो करिश्मा के घर में काम करते हैं। जब करिश्मा बड़ी होती है तो उनके तीनों भाई वेंकटेश को उनका बॉडीगार्ड बना देते हैं और फिर नंदनी को रामना से प्यार हो जाता है। आपको स्टोरी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको स्टोरी अच्छी लगी हो तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूलें। Thanks for watching, bye bye.